वंदे मातरम विद्यार्थियों, कक्षा बारह की राजनीति विज्ञान की पाठ्यपुस्तक की पुस्तक स्वतंत्र भारत में राजनीति की क्विक रिवीजन की श्रृंखला में आज हम अध्याय तीन नियोजित विकास की राजनीति का अध्ययन करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। राजनीतिक फैसले और विकास। देश में नियोजित विकास की राजनीति शुरू करने से पहले विभिन्न तरह के विचार विमर्श किए गए और तत्कालीन बाजार शक्तियों, लोगों की आकांक्षाओं और पर्यावरण पर विकास के पड़ने वाले प्रभाव को ध्यान में रखा गया। अच्छे नियोजन हेतु लक्ष्य और उद्देश्य स्पष्ट होने चाहिए, साथ ही साधनों की व्यवस्था, लचीलापन, समन्वय, व्यवहारिकता, पद सोपान और निरंतरता जैसे विषयों पर ध्यान देना भी जरूरी है। देश में उड़ीसा में इस्पात की बहुलता को देखते हुए वहाँ उद्योग स्थापित करने का मानस बनाया गया, लेकिन इस क्षेत्र के आदिवासियों के विस्थापन व पर्यावरण जैसी समस्याएं उभर कर आई, जिनका समाधान भी जरूरी था। राजनीतिक टकराव। विकास से जुड़े निर्णयों से प्राय अलग अलग सामाजिक समूहों के हित प्रभावित होते हैं। साथ ही मौजूदा पीढ़ी और आने वाली पीढ़ी के हितों का भी लाभ हानि की कसौटी पर तोलना पड़ता है। सफल लोकतंत्र में ऐसे फैसले जनता द्वारा लिए जाने चाहिए या कम से कम इन फैसलों पर विशेषज्ञों की स्वीकृति जरूर होनी चाहिए। आज़ादी के बाद देश में आर्थिक विकास और सामाजिक न्याय की स्थापना हेतु क्या प्रयास हो, क्या योजना पूरे देश के लिए बने या किसी क्षेत्र विशेष हेतु बने, क्या सरकार उद्योग को खुद चलाए या निजी क्षेत्र को सौंप दें, इनमें से प्रत्येक सवाल पर टकराव हुए जो आज भी जारी है। विकास की धारणाएं। आज़ादी के समय भारत के सामने विकास के दो मॉडल थे। पहला उदारवादी पूंजीवादी मॉडल जो यूरोप के अधिकतर हिस्सों और अमेरिका में अपनाया गया था। वहीं दूसरा मॉडल समाजवादी था जिसे रूस व अन्य उसके समर्थक देशों ने अपनाया था। भारत इन दोनों मॉडलों के तत्वों को शामिल करते हुए मिश्रित अर्थव्यवस्था का मॉडल अपनाया गया। जब दो महाशक्तियों के बीच में शीत युद्ध का दौर चला, उस वक्त हिंदुस्तान में बहुत से लोग विकास के सोवियत मॉडल से गहरे तौर पर प्रभावित थे। ऐसे लोगों में भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी ही नहीं बल्कि सोशलिस्ट पार्टी व कांग्रेस के नेता स्वयं नेहरू जी तक उसमें शामिल थे। नियोजन। अर्थव्यवस्था के पुनर्निर्माण के लिए नियोजन के विचार को 1940 और 1950 के दशक में पूरे विश्व में समर्थन मिला। यूरोप महामंदी का शिकार हुआ। जापान और जर्मनी ने युद्ध की विभीषिका झेलने के बाद अपनी अर्थव्यवस्था खड़ी कर ली थी। भारत में 1944 में उद्योगपतियों का एक समूह एकजुट हुआ और देश में नियोजित अर्थव्यवस्था चलाने हेतु एक प्रस्ताव तैयार किया जिसे बॉम्बे प्लान कहा गया। बॉम्बे प्लान की मंशा थी कि सरकार औद्योगिक तथा आर्थिक निवेश के क्षेत्र में बड़े कदम उठाए। शुरुआती कदम। सोवियत संघ की तरह भारत के योजना आयोग ने भी पंचवर्षीय योजनाओं का विकल्प चुना। उन्नीस सौ इक्यावन में प्रथम पंचवर्षीय योजना का प्रारूप जारी हुआ और इसी साल नवंबर में इस योजना का वास्तविक दस्तावेज भी जारी किया गया। योजना आयोग, इसकी स्थापना मार्च 1950 में भारत सरकार ने एक सीधे साधे प्रस्ताव से की थी। अब इसकी जगह नीति आयोग कार्यरत है।
प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन तक रही। इस योजना की कोशिश देश को गरीबी के मकड़ जाल से निकालने की थी। इसमें सबसे ज़्यादा जोर कृषि क्षेत्र पर दिया गया। इस योजना में बांध और सिंचाई के क्षेत्रों में निवेश किया गया। भाखड़ा नांगल जैसे विशेष विशाल परियोजनाओं को भी धनराशि आवंटित की गई। दूसरी पंचवर्षीय योजना उन्नीस सौ छप्पन से उन्नीस सौ इकसठ तक भारी उद्योगों के विकास पर जोर दिया गया। इसके योजनाकार प्रसिद्ध वैज्ञानिक तथा सांख्यिकीविद भारतीय सांख्यिकी संस्थान के संस्थापक पीसी महालनोबिस थे, जिनका जीवन काल अठारह सौ चौरानवे से उन्नीस सौ बहत्तर तक था। जे सी कुमारप्पा, जिनका जीवन काल अठारह सौ बानवे से उन्नीस सौ साठ तक था। असली नाम जे सी कार्नेलियस था। कार्नेलियस प्रसिद्ध अर्थशास्त्री, चार्टेड अकाउंटेंट, गांधी जी के अनुयायी और इनकी प्रसिद्ध पुस्तक थी इकोनॉमी ऑफ परमानेंस। जैसे कि आपको विदित है, इस बार राजस्थान बोर्ड में ऑब्जेक्टिव सवाल ज़्यादा पूछे जाएंगे, तो इनको विशेष ध्यान रखें। इनकी प्रसिद्ध पुस्तक economic of economy of permanence या उनका मूल नाम के सी कुमारप्पा का मूल नाम जे सी कार्नेलियस था। इस तरह के प्रश्नों को भी थोड़ा ध्यान में रखें। विकेंद्रीकृत नियोजन का केरल मॉडल। केरल में विकेंद्रीकृत नियोजन अपनाया गया, जिसे केरल मॉडल कहा गया। इसमें इस बात के प्रयास किए गए कि लोग पंचायत, प्रखंड तथा जिला स्तर की योजनाओं को तैयार करने में शामिल हो, यानी जन भागीदारी बढ़े और इससे शिक्षा, स्वास्थ्य, भूमि सुधार, गरीबी उन्मूलन पर जोर दिया गया। विकास से जुड़े दो मुख्य विवाद या प्रश्न। पहला प्रश्न था कृषि बनाम उद्योग और दूसरा प्रश्न था निजी क्षेत्र बनाम सार्वजनिक क्षेत्र। कृषि बनाम उद्योग में विवाद इस बात पर था कि ज़्यादा संसाधन किस में लगाए जाएं, कृषि में या उद्योग में। के सी कुमारप्पा जैसे गांधीवादियों ने ग्रामीण औद्योगिकरण पर ज़्यादा जोर देने की बात कही। वहीं चौधरी चरण सिंह जैसे जो पहले कांग्रेस में थे और बाद में उन्होंने नई पार्टी भारतीय लोकदल बनाई थी, ने कहा कि नियोजन से शहरी और औद्योगिक तबके समृद्ध हो रहे हैं तथा इसकी कीमत किसान व ग्रामीण जनता चुका रही है। इस तरह से ये दो विवाद के मुख्य बिंदु थे। दूसरा विवाद का बिंदु था निजी बनाम सार्वजनिक। विकास के तत्कालीन प्रचलित मॉडल एक तो पूंजीवादी और दूसरा समाजवादी को न अपनाकर भारत ने इससे मिलता जुलता रूप अपनाया, जिसे मिश्रित अर्थव्यवस्था कहा जाता है, जिसमें खेती, किसानी, व्यापार व उद्योगों का एक बड़ा भाग निजी क्षेत्र में या निजी हाथों में रहा और राज्य ने अपने हाथ में भारी उद्योगों को रखा तथा उसने आधारभूत ढांचा प्रदान किया। राज्य ने व्यापार का नियमन किया तथा कृषि के क्षेत्र में कुछ बड़े हस्तक्षेप किए। मुख्य परिणाम, अब नियोजित विकास या आर्थिक विकास के निम्न परिणाम निकले। पहला, बुनियाद। इस दौर में भारत में आगामी विकास की बुनियाद पड़ी। भारत की बड़ी विकास परियोजनाएं, सार्वजनिक क्षेत्र की कुछ भारी उद्योग, परिवहन और संचार के आधारभूत ढांचे आदि की स्थापना हुई। दूसरा जो प्रभाव था, भूमि सुधार। इस अवधि में भूमि सुधार के गंभीर प्रयास किए गए। जमींदारी प्रथा को समाप्त किया गया तथा भूमि की अधिकतम सीमा तय की गई।
खाद्य संकट 1965 से उन्नीस सौ सड़सठ के बीच में देश के अनेक हिस्सों में सूखा पड़ा। इस काल में युद्ध, विदेशी मुद्रा संकट तथा खाद्यान्न की भारी कमी का भी सामना करना पड़ा। खाद्यान्न संकट के कारण सरकार को गेहूं का आयात करना पड़ा। श्वेत क्रांति या operation flood. Milk man of India के नाम से मशहूर वर्गीज कुरियन ने गुजरात सहकारी दुग्ध और वितरण परिसंघ की विकास गाथा में कथा में केंद्रीय भूमिका निभाई और अमूल की शुरुआत की। गुजरात के आणंद से सहकारी दुग्ध उत्पादन का आंदोलन शुरू हुआ। इस मॉडल के विस्तार को श्वेत क्रांति का नाम दिया गया जाता है। 1970 में ऑपरेशन फ्लड के नाम से ग्रामीण विकास कार्यक्रम भी शुरू किया गया। तो इस तरह से डॉक्टर वर्गीस कुरियन और आनंद ये दो महत्वपूर्ण हैं जिनको याद रखना है। हरित क्रांति, इसकी शुरुआत 1960 के दशक में हुई। इसके तीन तत्व थे। पहला, कृषि का निरंतर विस्तार, दूसरा, दोहरी फसल का उद्देश्य और अच्छे बीजों का प्रयोग। इससे उत्पादन में रिकॉर्ड वृद्धि हुई, विशेषकर कृषि के क्षेत्र में वृद्धि हुई और औद्योगिक विकास और बुनियादी ढांचे में भी विकास हुआ और विशेषकर गेहूं चावल की कृषि में बढ़ोतरी हुई। कमियां, हरित क्रांति के लाभ के अलावा कुछ कमियां भी रहीं, जैसे इसका लाभ कुछ राज्यों को ही मिला, विशेषकर उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब को ही मिला और सिर्फ गेहूं और चावल के उत्पादन में वृद्धि हुई, अन्य फसलों की इस क्रांति में उपेक्षा हुई। आशा है आपको मेरा ये प्रयास पसंद आएगा। इस श्रृंखला के और वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको जब भी नया वीडियो अपलोड हो तुरंत नोटिफिकेशन मिल सके। और अगर पढ़ते पढ़ते बोर हो जाएं तो इस चैनल पे खूब सारे फूलों के वीडियो है, आप उनको देखते रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।